Hello students, welcome to NumberX. Last video में आपने देखा था कि graph का Vertical Translation कैसे हो रहा है जब आप y equal to f of x plus k का graph ड्रॉ कर रहे थे। यहाँ पर graph ड्रॉ किया हुआ है f of x equals x minus two and x plus two का। ये graph नेगेटिव टू जीरो और टू जीरो से होके पास कर रहा है। यदि हम y equal to f of x plus k का graph ड्रॉ करें जहाँ पर k zero हो तो graph पर कोई इफेक्ट नहीं आएगा। लेकिन जैसे ही आप k की वैल्यू इंक्रीज करते हैं, फॉर एग्जांपल k की वैल्यू मैं वन कर रहा हूँ, तो graph आप देख रहे हैं लेफ्ट की तरफ शिफ्ट हो रहा है। यदि हम k की वैल्यू को निगेटिव रखें तो graph राइट की तरफ मूव हो रहा है, यानी k यदि पॉजिटिव होगा तो graph लेफ्ट की तरफ मूव करेगा और k negative होगा तो graph राइट की तरफ मूव करेगा। इस तरह के मूवमेंट ऑफ graph को हम बोलते हैं Horizontal Translation of graph. ठीक है, लेकिन क्वेश्चन ये है कि graph एक्चुअल में राइट और लेफ्ट क्यों मूव कर रहा है, इसको हम समझते हैं। जो गिवन इक्वेशन है f of x equals x minus two into x plus two, इसमें graph नेगेटिव टू जीरो और टू जीरो से होके पास कर रहा है। या ऐसा आप बोल सकते हैं कि graph का जीरो नेगेटिव टू और पॉजिटिव टू है। लेकिन जैसे ही आप f of x plus one का graph ड्रॉ करेंगे तो इक्वेशन ट्रांसफॉर्म होने वाला है। X की जगह पर आप x plus वन पुट करेंगे, x plus one minus two और दूसरा हो जाएगा x plus one plus two. Equation change हो गया, अब ये हो जाएगा x minus one और यहाँ पर हो जाएगा x plus three. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके जीरो क्या होने वाले हैं, x equal to one and x equal to negative three, जो कि यहाँ पर graph में आप क्लियरली देख सकते हैं। Graph नेगेटिव थ्री जीरो और वन जीरो से होके पास कर रहा है। यदि आप k की नेगेटिव वैल्यू लेते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर k को नेगेटिव वन कर दिया है, तब graph पे क्या इफेक्ट आएगा आइए देखते हैं। Graph यहाँ पे राइट में मूव किया, लेकिन क्या रीजन है मूव करने का। तो इस बार हम f of x minus k calculate करेंगे, कितना आ रहा है, जो कि हो जाएगा x की जगह पर x minus one रखिए, x minus one minus two और x minus one plus two, graph हो जाएगा ये x minus three into x plus one. यानी इस बार graph के जीरो होंगे x इक्वल टू थ्री और x equal to minus one पर। ठीक है, डेफिनेटली ये हो रहा है। देखिए माइनस वन और थ्री है। यही रीजन है कि सारे पॉइंट्स जो राइट और लेफ्ट की तरफ शिफ्ट कर रहे हैं। इसको मैंने अलजेब्रिकली भी आपको दिखाया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे यदि आप y equal to k times f of x का graph ड्रॉ करना चाहते हैं तो graph पर क्या इफेक्ट आएगा। Thanks for watching.